अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema and welcome back with another video of Capital Smart City. आज के इस वीडियो में आपको capital smart city बनने वाले थर्ड एक्सेस ब्रिज के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा। याद रहे कि इससे पहले capital smart city में दो ब्रिजेस ऑलरेडी कंस्ट्रक्ट किए जा चुके हैं। एक एक्सेस रोड वन, जहाँ से overseas prime वन का एंट्रेंस गेट है और उससे अगर आप executive block की तरफ जाते हैं तो पहला ब्रिज आपको वहाँ पे मिलता है, जिस ब्रिज की अगर हम लेंथ की बात करें तो तीन सौ फुट और अगर हम विड्थ की बात करें तो एक सौ दस फुट विड्थ के साथ ये ब्रिज वन बनता है जो एक्सेस रोड वन पे है। अगर हम ब्रिज टू की बात करें तो एक्सेस रोड टू जो चक्री रोड से आप एंट्रेंस लेते हैं, स्मार्ट सिटी की जो सबसे पहली एंट्रेंस थी, उस एंट्रेंस से अगर जाते हैं overseas prime block A block B के साथ से, तो आगे जाके जो ब्रिज मिलता है आपको उसकी लेंथ है फोर हंड्रेड फिफ्टी रनिंग फीट और उसकी विड्थ की बात करें तो अस्सी फीट इसकी विड्थ बनती है। ये तीनों ब्रिज जो हैं ये सिल रिवर के ऊपर हैं। अब थर्ड ब्रिज कंस्ट्रक्ट इसलिए किया जा रहा है कि ओवरसीज़ प्राइम को डायरेक्टली एक्सेस देने के लिए गोल्फ कोर्स में और ओवरसीज़ ईस्ट और उसके अलावा अगर हम बात करें मेन बुलेवर्ड जो फोर हंड्रेड फीट रोड है उसकी तरफ और उसके अलावा जो बाकी एग्जिट मोटरवे एम टू पे interchange है उसकी तरफ जाने के लिए थर्ड ब्रिज की जरूरत है, इसलिए स्मार्ट की तरफ से यहाँ पे थर्ड ब्रिज कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है सिल रिवर के ऊपर। और याद रहे कि ओवरसीज़ प्राइम सेक्टर एफ के बिल्कुल नेबरहुड के साथ ये ब्रिज है, यानी कि ओवरसीज़ प्राइम में अगर प्लॉट है आपका तो आप पहली बात तो आप बहुत अच्छी एलिवेशन जगह, एलिवेटेड जगह पे बैठे हुए हैं और एलिवेटेड जगह के साथ साथ आपको डायरेक्ट एक्सेस मिलती है ओवरसीज़ ईस्ट में और इसके अलावा गोल्फ कोर्स में, तो इस लिहाज से इस ब्रिज की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा बन जाती है। याद रहे सोसाइटी की तरफ से इस ब्रिज को तकरीबन आठ से नौ महीने के टाइम में अभी यूज़ हो गया है, टाइम गुजर गया आठ से नौ महीने का। अभी तक इस ब्रिज की तकरीबन कह लेंगे सिक्सटी सेवेंटी परसेंट काम कंप्लीट हुआ है, यानी इसके पिलर्स का काम जो है वो कंप्लीट हो चुका है। इसके अलावा जो ऊपर इसके गार्डर डलने और प्रॉपर जो इसकी कारपेटिंग होनी है उसका काम अभी तक रहता है, जो आने वाले दिनों में होपफुली हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हो जाएगा। लेकिन सबसे अच्छी बात यह कि capital smart city की तरफ से कभी भी आप साइट विजिट करते हैं तो कभी भी एक साइट आपको दूसरी तरह की नज़र नहीं आती। यानी अगर आप इस ब्रिज की साइट को पहले विजिट करते तो पहले यहाँ पर बिल्कुल रॉ लैंड थी, कुछ भी नहीं, मतलब कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता था। अगर आज विजिट करते हैं तो डेफिनेटली आपको साइट पे बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट किस्म के चेंजेस नज़र आएंगे। यह है capital smart city की खूबसूरती कि अगर आप capital smart city में परचेजर हैं, प्लॉट के मेंबर हैं ऑलरेडी, तो आपकी ऑलरेडी साइट पे कुछ ना कुछ एक्टिविटी चलती रहती है, जिसकी वजह से मेंबर्स को कुछ ना कुछ नया देखने को मिलता है। मैं अक्सर साइट की वीडियो जब पोस्ट करता हूँ तो मैं एक साइट जब रिपीटेटिव वीडियो पोस्ट करता हूँ तो आपको डिफरेंस लगाने में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी पेश नहीं आती, अनटिल और अनलेस उस जगह पे जहाँ पे लेट से आप जिसकी वीडियो देखना चाहते हो वहाँ पे लिटिगेशन या इस तरह का मसला ना हो तो उस वजह से आता है। जैसे मैंने लास्ट वीडियो अपलोड की थी ओवरसीज़ ईस्ट ब्लॉक ई की, तो कुछ मेंबर्स ने कमेंट किया था कि ओवरसीज़ ईस्ट ब्लॉक ई जो है चार पाँच माह पहले भी ऐसे ही नजर आता था। तो चेंजेस डेफिनेटली आए हैं, बट वो विलास की फॉर्म में आए कि विलास का जो ग्रे स्ट्रक्चर है उसमें काफ़ी ज़्यादा बेहतरी आई है। बाकी जो राइट और लेफ्ट साइड पर डेवलपमेंट बनती है वो उसी की तरह यानी कि लैंड की जो काम है वहीं स्टैंड करते हैं। सामने वाले साइड पे हार्मनी पार्क ओवरसीज़ ईस्ट है, उसमें भी डेवलपमेंट का स्टेटस वही है जो आज से तकरीबन छः माह पहले था, लेकिन ये कि ब्राउनिंग का काम काफ़ी ज़्यादा हुआ है और जो पहाड़ियाँ थी वो ख़त्म हो गया है। बहरहाल इन एनी केस मैं आपको ट्राई करता हूँ कि गूगल अर्थ लोकेशन पर ये सारा एरिया जो बनता है मैं आपको डिटेल से एक्सप्लेन कर दूँ, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ पे क्या बनता है, और उसके बाद वीडियो में जाके आगे चीज़ें मैं डिटेल से एक्सप्लेन कर दूँगा। capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं। आज की वीडियो जिस एरिया के हवाले से है वो ये वाला एरिया बनता है capital smart city का। याद रखिए इस एक्सेस ब्रिज की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा बनती है, स्पेसिफिकली उन मेंबर्स को जिनको recently H block, F block और जी ब्लॉक में सोसाइटी की तरफ से पोजीशन ऑफर हुआ है, इवन दो ई ब्लॉक की तरफ से। लेट्स से कि ये चार ब्लॉक्स बनते हैं, चारों ब्लॉक्स के पास ऑप्शन है अगर लेट्स से ओवरसीज़ ईस्ट में जाना है, यानी कि बच्चों को स्कूल लेके अगर जाना है, तो अगर आप पोजीशन यहाँ पे लेते हैं तो आपके पास कोई एक्सेस रास्ता नहीं बनता, एक्सेस पॉइंट कुछ भी नहीं बनता मास वाइज ब्रिज के। यानी अगर आपने इस स्कूल में लेट्स से सेक्टर बी में ये स्कूल बना हुआ है ओवरसीज़ ईस्ट में, तो अगर आपने स्कूल की तरफ जाना है, मैं मास्टर प्लान को थोड़ा सा लाइट कर दूँ ताकि चीज़ें मैं क्लियरली एक्सप्लेन कर सकूँ। इस स्कूल की तरफ जाना है तो आपके पास दो ऑप्शन बनते हैं। आप overseas prime के अगर मेंबर हैं और आपने ऑलरेडी overseas prime में आपके प्लॉट है अगर, तो इन चार ब्लॉक्स में H block, F block, G block and E block में, तो आपके पास ऑप्शन क्या बनता है, या तो आप इस ब्रिज को क्रॉस करें, अदरवाइज़ आपके पास दूसरा ऑप्शन जो बनता है कि आप इस मेन रोड को यूज़ करते हुए एग्जिट लें चक्री रोड पे, और चक्री रोड को यूज़ करते हुए दोबारा गेट नंबर टू की तरफ जाएँ और गेट नंबर टू से एक्सेस लेके आप ऊपर से घूम के सेक्टर सी तक आएँ और सेक्टर सी से फिर लेफ्ट होके आर वन रोड से यहाँ से फिर दोबारा लेफ्ट होके स्कूल तक आएँ। ये तो आपके पास ऑप्शन टू बनता है जहाँ पे आपको एटलीस्ट डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा पड़ता है being the member of overseas prime, क्योंकि यहाँ पे अभी तक स्कूल और मस्जिद की कंस्ट्रक्शन नहीं हुई फॉर द टाइम बीइंग। अभी यहाँ पे वाटर हेड टैंक और जो बेसिक लिविंग अम्यूनिटीज़ होती हैं कंस्ट्रक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से वो अम्यूनिटीज़ ज़रूर मौजूद हैं, लेकिन जो मेन अम्यूनिटीज़ होती हैं जिसमें स्कूल आता है, मस्जिद आती है, आपके शॉपिंग एरियाज आते हैं, वो भी एग्जिस्ट नहीं करते overseas prime वन में, तो आपको ऊपर से रूट इस्तेमाल करना पड़ता है। अब इस ब्रिज बनने के बाद आप इस इन चारों ब्लॉक्स में अगर एग्जिस्ट करते हैं, अगर आप ए और बी ब्लॉक में हैं तो आपके डेफिनेटली अल्टरनेटिव रास्ता यही बनता है कि आप इस रोड को यूज़ करें, और अगर आपने executive block में जाना है तो आपके पास डेफिनेटली तमाम मेंबर्स के पास एक ही ऑप्शन है कि वो इस ब्रिज को इस्तेमाल करें और executive block में जाएँ। और अगर चार सौ फीट रोड को एक्सेस करना है तो आपके पास यही ऑप्शन बनता है अगर हम नक्शे के मुताबिक बात करें तो। अब इस ब्रिज के बनने के बाद मेंबर्स को डायरेक्टली जो बेसिक कम्युनिटीज़ हैं वहाँ तक भी एक्सेस हो जाएगी, क्योंकि आपको यहाँ पे एक कंस्ट्रक्टेड मॉल मिलता है लेक व्यू हाइट्स के नाम से, साइड पे capital smart city की, तो इस मॉल तक भी एक्सेस मिल जाएगी। जो इस वक्त पार्क बना हुआ है, सेंट्रल पार्क बना हुआ है, वहाँ तक एक्सेस लेने के लिए भी ये ब्रिज इस्तेमाल होगा। इसके अलावा अगर आपने फ्यूचर में यहाँ पर जाकर ग्रैंड जामिया मॉस्क और बाकी मेडिकल क्लिनिक, सूक और इस तरह की चीज़ें बननी हैं, उन तक भी एक्सेस यहाँ से हो जाएगी। और स्कूल और मस्जिद के लिए जो इंपॉर्टेंट बात है, उन दोनों के लिए एक्सेस के लिए ये ब्रिज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, इसलिए इस ब्रिज को काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से कंप्लीट किया जा रहा है ताकि जिन मेंबर्स ने overseas prime में अपने घरों की कंस्ट्रक्शन करनी है, छः महीने साल में ज़ाहिर सी बात है कि उनकी कंस्ट्रक्शन जब कंप्लीट हो जाएगी तो उनको बेसिक अम्यूनिटीज़ चाहिए होंगी, तो उन अम्यूनिटीज़ के लिए इस ब्रिज का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम बात करें इसके नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ की चार साइड की, कि इस पर क्या चीज़ बनती है, तो इस ब्रिज की नॉर्थ साइड पर अगर हम बात करें तो बनता है capital hills lake view block, और लेक व्यू ब्लॉक जो है उसको अभी तक लॉन्च नहीं किया गया, यहाँ पे लेक व्यू विलाज होंगे। अगर हम बात करें ईस्ट साइड पे, तो ईस्ट साइड पे इसके एफ ब्लॉक और एफ ब्लॉक के साथ यहाँ पे मे बी फ्यूचर में कुछ कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ हों सिल रिवर के ऊपर, लेकिन अभी सोसाइटी की तरफ से ये एरिया जो है उसे ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया। अगर हम बात करें वेस्ट साइड पे तो इसकी वेस्ट साइड पे बनता है golf course, PGA standard 18 hole golf course, जिस पे भी कंस्ट्रक्शन बड़ी तेज़ी से जारी है। अगर हम बात करें साउथ साइड पे तो साउथ साइड पे नीचे के एल जे एम सेक्टर ये बनते हैं, तो नॉर्मल सी बात है ये इस ब्रिज की चार साइड बनती हैं। अब इस ब्रिज के लिए सोसाइटी की तरफ से देखते हैं आने वाले दिनों में कब तक कंप्लीट किया जाता है, उसके हवाले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले दिनों में तमाम latest update capital smart city और लाहौर स्मार्ट सिटी की आपको बर वक्त मिल सकें। Again back to real time footage और इस वक्त अपनी स्क्रीन पे दोबारा वही साइट की एक्चुअल इमेजेस देख सकते हैं एंड ऑफ दिसंबर 2022। तो आपको बेहतरीन आइडिया मिल सकता होगा कि इस वक्त आपकी जो साइट जहाँ पे आपने प्रॉपर्टी बाय की हुई है वहाँ पे करंट स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट कहाँ स्टैंड करता है। हो सकता है कि आने वाले दिनों में सोसाइटी की तरफ से उम्मीद की जा सकती है कि 2023 जो होगा वो capital smart city का साल होगा, क्योंकि capital smart city ने 2022 के एंड तक जितने प्रोमिसेस किए थे मोस्टली प्रोमिसेस फुलफिल किए हैं। यानी कि पोजीशन ऑफर करने की बात की गई थी ओवरसीज़ प्राइम में, वो ऑफर हुआ है। इसके अलावा ओवरसीज़ ईस्ट में पोजीशन ऑफर हुआ है, executive block बी में पोजीशन ऑफर हुआ है। और सबसे बड़ी बात है, जो सबसे क्रिटिकल चीज़ थी जिसकी बेस पे पूरा capital smart city हम तमाम लोगों ने बेचा था, वो था capital smart city का एम टू मोटरवे पे interchange. और सबसे बड़ी खबर ये है कि capital smart city का interchange आज वो हकीकत बन चुका है। आपको मोटरवे पे उसकी टेम्प्रेरी एक्सेस नज़र आती है, यानी फिजिकली अगर आप विजिट करते हैं साइट को, यानी आप capital smart city के अगर मेंबर हैं तो हेड ऑफिस जाएँ एफ इलेवन मरकज़, वहाँ से एक टेम्प्रेरी एक्सेस का पास पकड़ें और पास पकड़ने के बाद आप ईजिली भामरा interchange से डायरेक्टली capital smart city की तरफ अगर मूव करें, लाहौर की तरफ मूव करें, तो आपको जो प्रॉपरली interchange मंदवाल ब्रिज जो है उसके बिल्कुल साथ आपको capital smart city का interchange मिल जाता है, टेम्प्रेरी एक्सेस मिल जाती है, तो वहाँ से आप एंटर होकर साइट पे जा सकते हैं। तो ये बहुत बड़ी खबर है। जाहिर सी बात है कि जिन मेंबर्स के पास, जिन्होंने हमारे कहने पे या बाकी मार्केटिंग पार्टनर से कहने पे यहाँ पे प्लॉट बाय किया, इन्वेस्टमेंट की ओवरसीज़ पाकिस्तान में स्पेसिफिकली, तो उनके लिए बहुत अच्छी खबर है कि capital smart city ने अपने इस प्रॉमिस को फुलफिल किया। और आने वाले दिनों में स्मार्ट सिटी की जितनी लैंड अभी प्रोक्योर हो चुकी है, अभी तक बहुत बड़ा पार्ट है लैंड का, बहुत बड़ी अपडेट है जिसको मैं आने वाले दिनों में इंशाल्लाह हाईलाइट भी करूंगा और बताने की कोशिश करूंगा कि capital smart city का फेज़ टू कहाँ पे आ रहा है। Capital smart city का फेज़ टू जो है वो इससे भी शायद जो करंट लोकेशन है इससे भी ज़्यादा बड़े एरिया पे है और इससे ज़्यादा बेहतर लोकेशन पे वाक़ है, जहाँ पे आपको शायद आने वाले दिनों में फार्म हाउसेज भी नज़र आएँ और बाकी मिक्स यूज़ कमर्शियल प्रॉपर्टी और रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज़ भी नज़र आएँ। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।